CSC VLE को चार लाख स्टूडेंट का IBM certification करना है फ्रेंड, जिसमें CSC VLE को बीस रुपये का कमीशन दिया जाएगा पर रजिस्ट्रेशन का। तो चलिए आगे हम जानेंगे लाइव कि किस प्रकार से IBM certification के लिए हमें रजिस्ट्रेशन करना है और साथ ही Student Registration की फुल प्रोसेस हम लाइव देखेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी दोस्तों से आग्रह करना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल New Update online को SUBSCRIBE नहीं किया तो फ्रेंड आप इस चैनल को SUBSCRIBE कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ऐसे ही इंपॉर्टेंट और प्रैक्टिकल वीडियो हमारे चैनल पर टाइम टू टाइम आते रहते हैं। IBM certificate के लिए Student Registration किस प्रकार करेंगे, कोई भी एक ब्राउजर हमें ओपन कर लेना है। इसके बाद हम CSC academy open करेंगे। तो चलिए CSC academy की वेबसाइट को हम ओपन करेंगे। तो दोस्तों आपको करना क्या है, W W W dot C S C academy dot O R G को आपको ओपन करना है। इस, इसके बाद simply connect with digital Seva connect पे क्लिक कर देना है। आगे हमें अपनी CSC ID और पासवर्ड की मदद से साइन इन भी कर लेना है। जब हम साइन इन करेंगे दोस्तों तो पहली डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार का होगा CSC academy का। तो हमें क्या करना है, इस नोटिफिकेशन को क्लोज कर देना है। अब हमें क्या करना है, अपनी कर्सर को थोड़ी हम डाउन करेंगे, जो आप देख पा रहे होंगे सबसे नीचे वाली ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे IBM Skill Build। इसी ऑप्शन पे दोस्तों हमें क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे फिर से हमें कर्सर को डाउन करने की आवश्यकता होगी। आप नीचे का ऑप्शन देख पा रहे होंगे रजिस्टर का, इसी ऑप्शन पे अब हम क्लिक करेंगे। जैसे ही हम क्लिक करेंगे एक नोटिफिकेशन हमें शो करेगी रिक्वेस्ट कंप्लीटेड। तो हमें क्या करना है, ओके कर देना है। अब हमें क्या करना है दोस्तों, जिस भी स्टूडेंट का हम IBM certificate के लिए रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं उनकी कुछ नॉर्मल सी डिटेल यहाँ पे हमें फिल करने की आवश्यकता होगी। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे personal detail, contact detail, education detail, ये सारी डिटेल आप फटाफट फिल कर लेंगे। तो चलिए हम लाइव एक स्टूडेंट का यहाँ पे हम फिल करते हैं। स्टूडेंट का नाम फिल करने के बाद आपको जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद जो भी डेट ऑफ बर्थ हो उसे आप यहाँ पे फिल कर देंगे। कॉन्टैक्ट डिटेल में स्टूडेंट का मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी फिल करना है, क्योंकि ये ऑप्शन मैंडेटरी फ्रेंड, तो इसे आप ध्यानपूर्वक फिल कर लेंगे। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में स्टूडेंट का क्वालिफिकेशन आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। एट पास, टेन पास जो भी हो इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। अब हमें क्या करना है, अप्लाई फॉर जॉब में टिक कर देना है। इसके बाद वर्क प्रोफाइल हमें यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, येस या नो पे। लोकेशन में हमें स्टूडेंट की पूरी एड्रेस जो होती है उसे आप यहाँ पे फिल कर देंगे। जब हम ये नॉर्मल से डिटेल फिल कर लेते हैं इसके बाद हमें I agree पे क्लिक करना है और सिंपली हमें सबमिट कर देना है फॉर्म को। तो चलिए हम सबमिट करेंगे। जैसे ही हम सबमिट करेंगे दोस्तों तो एक नोटिफिकेशन आप देख पा रहे होंगे, क्रिएटेड सक्सेसफुली। अब हमें क्या करना है, ओके कर देना है।
सक्सेसफुली IBM certificate के लिए लाइव रजिस्ट्रेशन हो चुकी है। अगर हम इसे देखना चाहें तो क्या करेंगे, कर्सर को अप करेंगे, इसके बाद हमें डैशबोर्ड में क्लिक कर देना है। डैशबोर्ड के अंदर आप देख पाएंगे दोस्तों, जितनी भी स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन आप करेंगे तो आप टोटल रजिस्टर्ड कैंडिडेट में देख पाएंगे उसे आप। साथ ही total candidate registered for training and job में भी आप इस नंबर को देख पाएंगे, जितने भी आप स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन करेंगे। अब हमें आगे क्या करना है दोस्तों, IBM certificate प्राप्त करने के लिए ऑनलाइन रीडिंग करनी पड़ेगी हमें कंटेंट का, जो भी IBM certificate के लिए हम जो भी जॉब जो भी जॉब या सर्टिफिकेट के लिए हम रीडिंग करना चाहते हैं। आगे नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे दोस्तों IBM certificate के लिए हमें किस प्रकार ऑनलाइन अपनी रीडिंग करना है और किस प्रकार से इसकी असाइनमेंट या फिर जो भी एग्जाम होती है उसे हम किस प्रकार क्लियर करेंगे, वो सारी हम आने वाले नेक्स्ट वीडियो में इसे कवर करेंगे। वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं और वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.